राहुल और सोनू एक जगा घूमने जाते हैं, वो जगा खंडर जैसी लगती हैं, दोनों को वहाँ बहुत मज़ा आता है, सोनू और राहुल हर चीज को देखते हैं, उन्हें वहाँ अजीब सी चीजे दिखाई देती हैं, जैसे तरहत्रा के पत्थर और भी कई सारी चीजें राहुल यहां कितनी अजीब सी चीजे हैं और सभी चीजे बहुत सुन्दर हैं आ यार मैं थोड़ा ठक गया हूँ हम यहां बैठ जाते हैं फिर और भूमेंगे हाँ, सोनु तेरे पास पानी है यार बहुत प्यास लग रही है नहीं है पानी तो सोनु यहां कहकर वहां से थोड़ा दूर चला जाता है इतने में राहुल को पानी की बोतल दिखाई देती है सोनु भी न मजाक करना नहीं छोड़ेगा और राहुल उस पानी की बोतल से पानी उठा कर पी लेता है थोड़ी देर बाद सोनु को एक अजीब सी चीज दिखाई देती है राहुल देख यह क्या है हाँ यार चलो पास चल कर देखते हैं दोनों उसके पास जाते हैं दोनों की आखे फटी रह जाती है राहुल इतना बड़ा मकडी का जाल मैंने भी इतना बड़ा मकडी का जाल पहली बार देखा है दोनों उस मकडी के जाल को अजीब तरह से देखते हैं लेकिन दोनों की उस जाल को हाथ लगाने की हिम्मत नहीं होती इतने में सोनू कहता है यार राहुल बहुत भूख लग रही है और ऐसा लग रहा है खाना खाने के बाद सोने के लिए अच्छा सा बिस्तर मिल जाए इतना कहते ही बहुत सारा खाना दोनों के सामने आ जाता है और सोने के लिए शाही बिस्तर भी आ जाता है सोनू ये क्या है? ऐसा कैसे हो रहा है? अब अच्छानक से मकडी के जाल में से आवाज आती है मैं तुम्हारी हर विश्पूरी कर सकता हूँ लेकिन तुम हो कौन? मैं मकडी का जाल हूँ जो बहुत समय से यहां हूँ लेकिन आप हमारी विश्पूरी करना चाहते हो? मैं सबकी विशपूरी करता हूँ आप हमारी सारी विशपूरी कर सकते हो हाँ सोनो और राहुल मकडी के जाल से कई सारी चीजे मांगते हैं जैसे कपडे, खाना, जूते और भी कई सारी चीजे अब दोनों का जाने का समय हो जाता है हम आपका धन्यवाद करना चाहते है मैं आपको धन्यवाद करना चाहता हूँ कि आप यहां आये मुझे बहुत अच्छा लगा हम फिर आएंगे आप से मिलने आपका स्वागत है दोनों वहां से चले जाते हैं और दोनों को वहां बहुत अच्छा लगता है राहुल कहता है मुझे तो यहां से जाने का मन ही नहीं हो रहा लेकिन वापस तो जाना पड़ेगा न हम यहां हमेशा के लिए नहीं रह सकते हाँ बात तो सही है दोनों चले जाते हैं लेकिन राहुल फिर से एक दिन अकेला जाता है मुझे कुछ चाहिए है आप से मुझे बहुत सारा पैसा चाहिए और मुझे सोनू से आगे बढ़ना है पैसा तो मैं तुमको दे दूँगा लेकिन सोनू तो तुम्हारा अच्छा दोस्त है फिर तुम ऐसा क्यों चाहते हो मैं खुद आगे बढ़ना चाहता हूँ सोनू मेरा दोस्त है लेकिन मैं उसे आगे बढ़ता हुआ नहीं देख सकता वैसे तो ये गलत है फिर भी मैं सब की विश्पूरी करता हूँ तो तुम्हारी ये विश्पूरी करूंगा आप बस मेरी विश्पूरी कर दो मकडी का जाल राहुल की विश्पूरी कर देता है और राहुल वहां से चला जाता है खोड़ी देर बाद सोनू वहां आता है और कहता है कैसे हो मकडी के जाल? मैं ठीक हूँ, कैसे आना हुआ? मैं अपने दोस्त राहुल के लिए विश्पूरी कर देता हूँ मांगो, मेरे दोस्त राहुल को आप सारी खुशिया दे दो जो भी वो चाहता है सोनू बहुत अच्छी बात है तुमने अपने दोस्त के लिए इतना सोचा और उसको तुम इतना प्यार करते हो मैं तुमको ये छोटा सा मकडी का जाल देना चाहता हूँ जो तुम्हारी हमेशा मदद करेगा सोनू खुश हो जाता है और मकडी के जाल को धन्यवात कहता है और वहां से चला जाता है आप जब किसी के साथ अच्छा करते हो तो आप के साथ भी अच्छा होता है इसलिए कभी किसी का बुरा नहीं सोचना चाहिए